तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy fourth semester pharmacology में यूनिट नंबर थ्री और यूनिट नंबर थ्री के लास्ट लेक्चर में हमने न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट और स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट को कंप्लीटली कवर किया था। अब आज का जो आपका टॉपिक है वो है Local anesthetic agents. आज के इस लेक्चर में हम डिटेल स्टडी करेंगे Local anesthetic agents को, किस तरह से इसका mechanism of action होता है, ये काम कैसे करता है, साथ ही साथ इसका classification क्या है। तो लोकल एनेस्थेटिक हम कब प्रीफर करते हैं, इसमें कौन-कौन सी ड्रग्स आती है, उनकी classification, साथ ही साथ वो किस तरह से हमारी बॉडी में काम करती है, उनका mechanism of action क्या है, वो आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इससे शॉर्ट नोट बनता है, फाइव और सेवन मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ से बनता है और ये टॉपिक आपको bsc nursing, बीएससी और भी कई सारे medical कोर्सेज में देखने को मिलेगा क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एनेस्थीसिया तो आता ही है। तो लेक्चर को स्टार्ट करेंगे, Local anesthetic agents को डिटेल स्टडी करेंगे।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन Depth of biology की एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of biology Application. चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को, Local anesthetic agents को। तो देखो यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ Local anesthetic agents और एक होता है जनरल anesthetic agents. क्या होता है? जनरल। अब हम कंपेयर करके पढ़ेंगे ताकि हमें जल्दी याद हो जाए। एक होता है Local anesthetic agents, एक होता है जनरल anesthetic agents. ठीक है, अब सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि एनेस्थेटिक एजेंट से हमारा मतलब क्या है। ये ऐसी ड्रग्स होती है, ऐसे एजेंट होते हैं जो कि नर्व की कंडक्शन को बंद कर देते हैं। ध्यान से सुनना, नर्व कंडक्शन को ये बंद कर देते हैं। यहां पर भी ये एनेस्थेटिक एजेंट है, ये भी क्या करेंगे, नर्व कंडक्शन को बंद कर देंगे। पर फर्क क्या आ रहा है, एक तरफ है लोकल और एक तरफ है जनरल। दोनों क्या कर रहे हैं, दोनों नर्व कंडक्शन को बंद कर रहे हैं, पर लोकल वाला किसी एक पर्टिकुलर एरिया पे बंद करेगा, किसी एक पर्टिकुलर एरिया पे। जैसे मान लीजिए, मैं आपको एग्जांपल से दिखाता हूं, यहां पर एक माइनर सर्जरी हो रही है, आपके किसी दोस्त का दांत वगैरह में प्रॉब्लम आ रही है, वहां पर सड़न हो चुकी है, तो माइनर सर्जरी से डॉक्टर उसे रिमूव कर रहा है। ठीक है, तो अब ऐसा तो है नहीं सीधा डॉक्टर जो है आपके टीथ को रिमूव कर देगा, पहले वो इंजेक्शन लगाता है, तो वो इंजेक्शन में क्या लगाता है, आपको लोकल एनेस्थेटिक लगाता है।
लोकल एनास्थेटिक क्या करता है? लोकल एनास्थेटिक वहां पर सेंसेशन को बंद कर देता है। हम कहते हैं हिंदी में सुन पड़ गया, ठीक है। जब भी आपने देखा होगा आपके घर में किसी को अगर दांतों में प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर के पास जाते हैं, तो डॉक्टर क्या करता है, लोकल एनेस्थीसिया वहां पे इंजेक्ट करता है। लोकल एनेस्थीसिया इंजेक्ट करने से क्या होता है कि वहां पर सेंसेशन होना बंद हो जाती है। तो फिर डॉक्टर अपना काम करता है, वहां पर दर्द नहीं होता, वहां पे सुन पड़ जाता है, ऐसा बोलते हैं ना। तो माइनर सर्जरी में हम लोकल एनेस्थेटिक को यूज करते हैं। अब आपको मैंने बोला कि एनेस्थेटिक एजेंट क्या करते हैं, नर्व कंडक्शन को बंद कर देते हैं। तो देखो नर्व कंडक्शन अगर बंद हो जाएगी तो ब्रेन तक सिग्नल नहीं जा पाएगा, ब्रेन तक सिग्नल नहीं जा पाएगा। कब नहीं जा पाएगा? जब नर्व कंडक्शन बंद हो जाएगी। तो सिग्नल नहीं जा पा रहा तो दर्द का पता नहीं लगेगा, पेन का पता नहीं लगेगा, ठीक है। मैं आपको और डिटेल में अभी समझाऊंगा। अभी आप इतना जानिए कि एक होता है लोकल एनेस्थेटिक एजेंट, एक होता है general anaesthetic agent. Anaesthetic agent का मतलब होता है जो नर्व कंडक्शन को बंद कर दे, और नर्व कंडक्शन बंद होने से क्या होगा कि ब्रेन तक सिग्नल नहीं जा पाएंगे, और अगर ब्रेन तक सिग्नल नहीं जा पा रहे तो दर्द नहीं होगा। मान लो किसी का अगर मैं दांत निकाल रहा हूं या फिर किसी की मैं माइनर सर्जरी कर रहा हूं। एक और एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड डायग्राम में, यहाँ पर इसको चोट लगी हुई है। तो डॉक्टर जब यहाँ पर लाइक कट वगैरह लगाएगा तो उससे पहले डॉक्टर क्या करता है, इंजेक्शन लगा देता है लोकल एनास्थेटिक का। और लोकल एनास्थेटिक का मतलब क्या होता है कि एक पर्टिकुलर एरिया, जैसे यहाँ पर थंब में चोट लगी है तो एक पर्टिकुलर एरिया में यहाँ पर नर्व का कंडक्शन बंद हो जाता है, यहाँ पर सिग्नल सेंड होना बंद हो जाता है। तो ध्यान रखना, एनेस्थीसिया का मतलब होता है एनेस्थेटिक एजेंट एक ऐसे एजेंट होते हैं जो कि नर्व के कंडक्शन को बंद करा देते हैं, और नर्व के कंडक्शन के बंद होने से ब्रेन तक सिग्नल नहीं जा पाता। तो आप वहां पर चाहे कट लगाइए, चाहे आप वहां पर बहुत ही ज्यादा पेनफुल सेंसेशन दीजिए, सेंसेशन होगा ही नहीं, क्योंकि नर्व का कंडक्शन बंद हो चुका है तो ब्रेन तक कोई भी सिग्नल नहीं जाएगा, तो दर्द का एहसास नहीं होगा, ठीक है। तो सीधा सा आपको याद रखना है एनेस्थेटिक एजेंट क्या करते हैं, एनेस्थेटिक एजेंट नर्व के कंडक्शन को बंद करा देते हैं, न्यूरॉन की सिग्नलिंग को बंद करा देते हैं, जिसकी वजह से ब्रेन तक सिग्नल नहीं जा पाते कि आपको दर्द हो रहा है। चलिए यहां पर देखते हैं लोकल एनेस्थेटिक एजेंट के बारे में और डिटेल में। जो लोकल एनेस्थेटिक एजेंट होते हैं उसके लिए यहाँ पर डेफिनेशन लिखी हुई है, a temporary loss of feeling in one small area. एक पर्टिकुलर एरिया पे, एक स्मॉल एरिया पे वहां पर आपको पेन का सेंसेशन होना बंद हो जाता है। पर ऐसा तो नहीं है ना कि हमेशा के लिए बंद हो जाए। मान लो मैं डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर को बोला, मैंने कहा मेरे दांत में प्रॉब्लम है, तो डॉक्टर ने मुझे क्या करा, डॉक्टर ने मुझे लोकल एनेस्थेटिक दे दिया, ठीक है। तो थोड़ी देर के लिए मेरे दांतों में प्रॉब्लम बंद हो जाएगी, पर वापस तो शुरू हो जाएगी ना, फिर दर्द तो वापस शुरू हो जाएगा। तो लोकल एनास्थेटिक एक पर्टिकुलर टाइम के लिए काम करते हैं, जब तक कि डॉक्टर वहां से दांत को निकाल ले उस टाइम तक आपको सुन रहता है, फिर बाद में धीरे धीरे जब सेंसेशन आने लगता है तो दर्द भी आपका शुरू हो जाता है।
तो लोकल एनास्थेटिक का जो एक्शन होता है वो रिवर्सिबल होता है, मतलब सुन्न तो कर देगा वो, वहां पर नर्व कंडक्शन तो बंद कर देगा, पर धीरे धीरे वापस वो चेंज होगा, नर्व कंडक्शन वापस चालू होगा। जब हमारा काम हो जाएगा फिर नर्व कंडक्शन वापस चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर डेफिनेशन लिखी है, a temporary loss of feeling in one small area of the body caused by special drugs, जिसको हम कहते हैं एनेस्थेटिक। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बोला, एनेस्थेटिक ऐसी ड्रग होती है जो कि पेन के सेंसेशन को बंद कर सकती है, या फिर आप बोल सकते हो न्यूरॉन की सिग्नलिंग बंद कर देगी, या फिर आप बोल सकते हो पेन का सेंसेशन बंद हो गया, न्यूरॉन की सिग्नलिंग बंद हो गई, नर्व कंडक्शन बंद हो गया। ठीक है, तीन तरह से आप बोल सकते हो। साथ में आपको यहाँ पे लिखा है the patient stay awake but has no feeling in the area of the body treated with the anaesthetic. यहाँ पर आपको लिखा गया है कि पेशेंट अभी देख पा रहा है सब कुछ। देखिए यहाँ पर इसको माइनर सर्जरी हो रही है, यहाँ पर इसको दांतों में प्रॉब्लम थी, पर ये बिल्कुल कॉन्शियसनेस में है, बिल्कुल ये देख पा रही है सब कुछ। ठीक है, बस इसका ये जो ये वाला पार्ट है ना, ये सुन हो चुका है, बाकी इसको सारा सेंसेशन है, हाथ पांव इसके सही से काम कर रहे हैं, ये देख सकती है, सुन सकती है, सब कुछ प्रॉपर है। पर अगर जनरल एनेस्थेटिक की बात करूं ना, तो इस कंडीशन में पेशेंट जो है बेहोश होने लगता है। तो ध्यान रखना, लोकल एनेस्थेटिक किसी एक पर्टिकुलर एरिया को सुन कर देगा, वहां पर नर्व कंडक्शन बंद कर देगा, पर पेशेंट जो है अभी भी देख सकता है, सुन सकता है, समझ सकता है, बॉडी का मूवमेंट करा सकता है, बस वो पार्ट में कंडक्शन बंद हो जाएगी जहां पर आप सर्जरी परफॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पर यही लिखा है द पेशेंट स्टे अवेक, वो अभी भी मतलब देख सकता है, अवेक है, पर वहां पर उसको फीलिंग बंद हो जाएगी जहां पर आपने एनेस्थेटिक का यूज किया है। ठीक है, तो एनेस्थेटिक क्या हो गया, जो नर्व की कंडक्शन को बंद कर दे। चलिए, दो टाइप के एनेस्थीसिया होते हैं, एक तो होता है लोकल एनेस्थेटिक, एक होता है जनरल एनेस्थेटिक। जनरल एनेस्थेटिक मैंने आपको बता दिया कि जनरल एनेस्थेटिक जो है आपकी पूरी बॉडी को लाइक सेंसेशन बंद कर देगा। जैसे अगर पाइल्स का ऑपरेशन हो रहा है तो नीचे नीचे का पूरा सेंसेशन बंद हो जाता है। ठीक है, और जनरल एनेस्थेटिक में क्या होता है, जनरल एनेस्थेटिक में अनकॉन्शियसनेस भी हो सकती है, बेहोशी छा सकती है, आप बेहोश हो सकते हो। अब बात करते हैं लोकल एनेस्थेटिक की। तो लोकल एनेस्थेटिक में जितनी भी ड्रग आती है, either it is procaine, lidocaine, ठीक है, और भी कई तरह की ड्रग आती है। तो लोकल एनेस्थेटिक में जो भी ड्रग आती है उन सभी ड्रग में एक बात आपको कॉमन देखने को मिलती है कि लोकल एनेस्थेटिक की जो ड्रग्स होती है उनकी स्ट्रक्चर में टर्शरी अमीन प्रेजेंट होता है, और इसी वजह से लोकल एनेस्थेटिक बेसिक नेचर का होता है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि लोकल एनेस्थेटिक बेसिक नेचर का होता है ऐसा क्यों, तो आप बोलना लोकल एनेस्थेटिक बेसिक नेचर का होता है क्योंकि वहां पर हर स्ट्रक्चर में, लोकल एनेस्थेटिक की हर स्ट्रक्चर में आपको टर्शरी अमीन देखने को मिलेगा। तो टर्शरी अमीन आपको लोकल एनेस्थेटिक की हर स्ट्रक्चर में देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपका जो लोकल एनेस्थेटिक होता है वो बेसिक नेचर का होता है।
ठीक है, यहाँ तक आपको सारी बातें क्लियर हो गई। अब यहाँ पर आपको डिफरेंस दे रखे हैं कि एक होता है जनरल एनेस्थीसिया, एक होता है लोकल एनेस्थीसिया। तो आपको दे रखा है साइट ऑफ एक्शन। अगर जनरल एनेस्थीसिया काम करेगा तो वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे जाके काम करेगा, और अगर वही मैं बात करूं लोकल एनेस्थीसिया की, तो जब लोकल एनेस्थीसिया हम देते हैं तो वो पेरिफेरल नर्व्स पे जाके काम करता है और उनकी सिग्नलिंग, उनका कंडक्शन, उनके न्यूरॉन का ट्रांसमिशन रोक देता है। सेकंड है एरिया ऑफ बॉडी इन्वॉल्व्ड। तो जैसा कि मैंने आपको बोला जनरल वाले में तो पूरी बॉडी और लोकल वाले में कोई एक रेस्ट्रिक्टेड एरिया, मतलब कोई एक पर्टिकुलर एरिया। थर्ड है आपका कॉन्शियसनेस। मैंने आपको बोला कि जनरल में कॉन्शियसनेस चली जाती है, लॉस्ट हो जाती है, पर अगर लोकल आप दे रहे हो तो लोकल में अनअल्टर रहती है, मतलब चेंज नहीं होती। Fourth is care of vital function. देखो जनरल एनेस्थीसिया देना बहुत ही खतरे का काम है, क्योंकि जनरल एनेस्थीसिया का अगर थोड़ा सा भी डोज ज्यादा हो गया तो इंसान मर भी सकता है। तो यहाँ पर आपको वाइटल फंक्शन, जैसे आपके लीवर है, लंग है, किडनी है, हार्ट है, ब्रेन है, ये सब वाइटल ऑर्गन है और इनके सारे फंक्शन वाइटल फंक्शन है। तो ये सब का आपको ध्यान रखना है, डोज आपको एक प्रॉपर रखना है। तो जनरल एनेस्थीसिया अगर आप दे रहे हो तो आपको पूरा इसेंशियल है कि आप केयर करें वाइटल फंक्शन का। पर लोकल एनेस्थेटिक में क्या है, एक पर्टिकुलर एरिया में दे दिया, जैसे मान लीजिए यहां पर मैंने दे दिया थंब में, ठीक है, तो अब थंब में दिया है, कौन सा मेरा हार्ट, किडनी, लीवर अफेक्ट हो रहा है, ब्रेन अफेक्ट हो रहा है, कुछ भी नहीं होने वाला ना। तो लोकल एनेस्थेटिक में कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आपको दे रखा है फिजियोलॉजिकल ट्रेसपास, तो इधर हाई होता है जनरल में और इधर लोकल में लो होता है। उसके बाद पुअर हेल्थ पेशेंट, मान लीजिए कोई पेशेंट है जिसकी हेल्थ बहुत ही खराब रहती है, इसका इम्यूनिटी बहुत ही लो है, तो अगर मैं इस पेशेंट को जनरल एनेस्थीसिया दूंगा तो मुझे बहुत ही सावधानी से देना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने डोज बढ़ाया या अगर आपने सावधानी नहीं रखी तो ये बहुत ही रिस्की होता है जनरल एनेस्थीसिया देना उस पेशेंट को जिसकी तबीयत पहले से ही खराब रहती है, उस पेशेंट को जिसकी इम्यूनिटी पहले से ही कमजोर है, अगर आप उसे देते हैं तो रिस्की है बहुत ज्यादा। पर लोकल एनेस्थेटिक कोई रिस्की नहीं है, चाहे उसका इम्यूनिटी वीक है तो भी कोई रिस्की नहीं है, क्योंकि एक पर्टिकुलर एरिया को ही तो ये ब्लॉक करता है। तो लोकल एनेस्थेटिक जो है सेफर है उनके लिए जिनकी पुअर हेल्थ पेशेंट है तो भी चलेगा। Next is use in non cooperative patient. तो देखो नॉन कोऑपरेटिव पेशेंट है जो कोऑपरेट नहीं करते तो जनरल एनेस्थीसिया सही है उनके लिए, पॉसिबल है, एक बार दिया फिर सेंसेशन खत्म। पर लोकल में तो कोऑपरेट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको माइनर सर्जरी करानी है, जैसे दांतों में करानी है, ठीक है, या फिर आपको कहीं चोट लगी है वहां पर करानी है, तो ये नॉट पॉसिबल है।
अब आपको पता है माइनर सर्जरी में आप क्या यूज लोगे, छोटी मोटी सर्जरी है तो लोकल एनास्थेटिक। तो आप देख सकते हैं लोकल एनास्थेटिक जो है माइनर सर्जरी में हम प्रीफर करते हैं, माइनर सर्जरी में हम प्रीफर करते हैं लोकल एनास्थेटिक को, और मेजर सर्जरी में हम प्रीफर करते हैं किसको, जनरल एनास्थेटिक को। ठीक है, छोटी सी सर्जरी है, माइनर सर्जरी है तो लोकल एनास्थेटिक, बड़ी सर्जरी है तो जनरल एनास्थेटिक। अब यहाँ पर जनरल एनास्थेटिक के एग्जाम्पल आपको दे रखे हैं नीचे, ये देखिए ओपिएट्स एंड डाइजेपाम, ये जनरल एनास्थेटिक हो गया। और इधर लोकल एनास्थेटिक के एग्जाम्पल दे रखे हैं लीडोकेन एंड प्रोकेन। ओके, तो ये डिफरेंस आपको लिखना है, चाहे आपको लोकल एनास्थेटिक ही पूछे तो भी आपको ये पूरा लिखना है, क्योंकि यहाँ पर पूरा लोकल एनास्थेटिक भी एक्सप्लेन हो चुका है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, नाउ नेक्स्ट हम चलते हैं। आपको पता है मैंने आपको कहा कि जो एनेस्थेटिक होते हैं वो नर्व कंडक्शन को बंद कर देते हैं, इतना मैंने आपको बोला ना कि जो एनेस्थेटिक होते हैं वो नर्व कंडक्शन को बंद कर देते हैं। अब मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखा है मेडिसिनल केमिस्ट्री में, कोलोजी में, कि डेंड्राइट्स जो होते हैं वहां पर रिसेप्टर होते हैं जो कि सिग्नल को रिसीव करते हैं, और जैसे ही ये सिग्नल को रिसीव करते हैं यहाँ पर एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है, और एक्शन पोटेंशियल जनरेट होने की वजह से डीपोलराइजेशन होता है। ये सब मैंने आपको बता रखा है। जनरल कंडक्शन पढ़ रहे हैं हम ये कि न्यूरॉन में सिग्नल कैसे ट्रांसमिट होता है, तो हमने Pharmacology के थर्ड लेक्चर में पढ़ा भी है कि डेंड्राइट जो है सिग्नल को रिसीव करता है, फिर एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है, और एक्शन पोटेंशियल जनरेट होने के बाद डीपोलराइजेशन होता है। डीपोलराइजेशन में क्या होता है, सोडियम चैनल ओपन होते हैं, और सोडियम जो है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ मूव करता है। आई रिपीट, जैसे ही डेंड्राइट्स पे सिग्नल आते हैं एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है, डीपोलराइजेशन होता है, सोडियम चैनल ओपन होते हैं, और सोडियम चैनल ओपन होने की वजह से सोडियम जो है मूव करता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ। यहाँ पे देखिए डेंड्राइट्स ने सिग्नल रिसीव करे, पेन के सिग्नल, ठीक है, दर्द हुआ, सेंसेशन आया, एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ, डीपोलराइजेशन हुआ। डीपोलराइजेशन में क्या होता है, सोडियम चैनल ओपन होते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ सोडियम मूव करते हैं, और ये जो है डीपोलराइजेशन होने के बाद सिग्नल सेंड होते हैं ब्रेन को सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू, और ब्रेन को पता लगता है कि दर्द हो रहा है। इस तरह से हमें दर्द का एहसास होता है। अभी ये वो कंडीशन है जब नॉर्मल दर्द हो रहा है, अभी हमने लोकल एनास्थेटिक नहीं दिया है। आई रिपीट, सबसे पहले डेंड्राइट जो है सिग्नल रिसीव करते हैं, कौन से, पेन के सेंसेशन, फिर एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है, डीपोलराइजेशन होता है, डीपोलराइजेशन में सोडियम चैनल खुलते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रासेलुलर फ्लूइड में सोडियम मूव करते हैं, फिर ये सिग्नल जो है डीपोलराइजेशन होने के बाद आगे फर्दर ब्रेन तक जाता है, और ब्रेन तक जो न्यूरॉन सिग्नल ले जाते हैं उन्हें हम कहते हैं सेंसरी न्यूरॉन्स। तो यहां पर ब्रेन में पता लगता है कि दर्द हो रहा है।
तो अब आपको एक काम करना पड़ेगा, इन सेंसरी न्यूरॉन को बंद करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये सिग्नल ले जाते जाएंगे तो आपको दर्द का एहसास होता रहेगा। तो आपको देना है लोकल एनास्थेटिक। अब लोकल एनास्थेटिक क्या करेगा, एक पर्टिकुलर एरिया पे सेंसेशन को बंद कर देगा। देखो मैं आपको समझाता हूं, जैसे मान लीजिए ये आपका न्यूरॉन है, न्यूरॉन क्या है, एक सेल ही तो है, और सेल है तो इसकी सेल मेम्ब्रेन भी होगी। ध्यान से सुनना, न्यूरॉन क्या है, न्यूरॉन एक सेल ही तो है, और सेल है तो सेल मेम्ब्रेन भी होगी, और सेल मेम्ब्रेन बनी किसकी होती है, सेल मेम्ब्रेन बनी होती है फोस्फोलिपिड की। किसकी बनी होती है बच्चों, फोस्फोलिपिड की। तो मैं आपसे बोल रहा हूं कि न्यूरॉन एक सेल ही है, सेल है तो सेल मेम्ब्रेन होगी, सेल मेम्ब्रेन किसकी बनी होगी, फोस्फोलिपिड की बनी होगी। ठीक है, अभी ये एक्सोन आपको जो दिख रहा है, अगर मैं इसकी मेम्ब्रेन देखूं तो इसको बोलूंगा मैं एक्सोनल मेम्ब्रेन। क्या बोलूंगा, एक्सोनल मेम्ब्रेन। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने बना रखी है एक्सोनल मेम्ब्रेन, दिस वन, ये फॉस्फोलिपिड ही है ना, तो ये मैंने बना दी है एक्सोनल मेम्ब्रेन। यहाँ पर आपको दिख रहे हैं दो sodium channel, this one, this one, ये आपको दिख रहे हैं सोडियम चैनल। तो यहाँ पर मैंने बना दी एक्सोनल मेम्ब्रेन, यहाँ पर मैंने आपको दिखा दिया सोडियम चैनल। अगर न्यूरॉन रेस्ट में है, अगर न्यूरॉन रेस्ट में है मतलब न्यूरॉन के पास कोई भी सिग्नल नहीं आया। देखो ये सब कब हो रहा था, जब पेन के सेंसेशन आ रहे थे। मान लीजिए सेंसेशन नहीं आए, सिग्नल ही नहीं आया, तो न्यूरॉन रेस्ट में रहेगा। रेस्ट में रहेगा तो कोई भी एक्शन पोटेंशियल जनरेट नहीं होगा, कोई भी डिपोलराइजेशन नहीं होगा। तो ये वो कंडीशन मैं बता रहा हूं, ऐसी कंडीशन जब न्यूरॉन जो है रेस्ट में है, वहां पर कोई भी सेंसेशन नहीं है, तो ये उस टाइम की कंडीशन है। जहां पर आपको दिख रखी है एक्सोनल मेम्ब्रेन, यहां पर आपको दिखा रखे हैं सोडियम चैनल, उसके बाद यहां पर आपको दिख रहा है एम गेट, और साथ में दिख रहा है लोकल एनास्थेटिक रिसेप्टर। ध्यान से देखिए आपको क्या क्या दिख रहा है, आपको यहाँ पे बहुत कुछ है। सबसे पहले तो ये वो कंडीशन है जहां पर न्यूरॉन जो है शांत बैठा है, न्यूरॉन पे कोई भी सिग्नल नहीं आ रहा, न्यूरॉन रेस्टिंग स्टेट में है। तो मैं आपको दिखा रहा हूं एक्सोनल मेम्ब्रेन, एक्सोनल मेम्ब्रेन के साथ यहाँ पर अटैच है सोडियम चैनल, और सोडियम चैनल जो अभी बंद है क्योंकि न्यूरॉन अभी रेस्टिंग कंडीशन में है तो सोडियम चैनल बंद है, और बंद किसकी वजह से है, एम गेट की वजह से। When M gate close, when no impulse generate. M gate, M gate जो होते हैं बंद होते हैं। एम गेट बंद क्यों होते हैं, क्योंकि अभी न्यूरॉन रेस्ट पे है, अभी कोई भी इंपल्स जनरेट नहीं हुई। साथ ही साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं लोकल एनास्थेटिक का रिसेप्टर आपको दिख रहा है दिस वन, और यहाँ पे होल्ड गेट अटैच है। ठीक है, ये वो कंडीशन है जब अभी न्यूरॉन रेस्ट में है। अब मान लीजिए न्यूरॉन पे सिग्नल आया, न्यूरॉन में एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ, न्यूरॉन में डीपोलराइजेशन हुआ, और आपको पता है डीपोलराइजेशन में क्या होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में सोडियम आयन ट्रांसफर होते हैं क्योंकि सोडियम चैनल खुलते हैं।
तो पहली कंडीशन तो न्यूरॉन रेस्ट पे है, पर दूसरी कंडीशन में न्यूरॉन में सेंसेशन आ गया, सिग्नल रिसीव हुआ। तो जैसे ही सिग्नल रिसीव हुआ, अब इस सोडियम को अंदर आना है तो इस एम गेट को खोलना पड़ेगा ना भाई। तो यहाँ पर एम गेट ओपन हुआ। क्यों ओपन हुआ? क्योंकि सिग्नल आया। तो सिग्नल आते ही एम गेट ओपन होता है। एम गेट ओपन होने की वजह से सोडियम चैनल प्रॉपर तरीके से खुल जाता है और ये सोडियम जो है अंदर आना शुरू हो जाता है। तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ मूवमेंट हो जाता है सोडियम का। समझ में आ गई? तो इस तरह से सोडियम जो है अंदर आता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ। जब सिग्नल आता है, सिग्नल आने से एम गेट ओपन होता है, सोडियम चैनल ओपन होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड की तरफ सोडियम आता है और इसे हम कहते हैं डिपोलराइजेशन, जिसकी वजह से रेस्पॉन्स आता है, पेन होता है। अभी तक हम नॉर्मल कंडीशन ही पढ़ रहे हैं, पर अब देनी पड़ेगी लोकल एनेस्थेटिक, क्योंकि पेन तो हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, लोकल एनेस्थेटिक देंगे। लोकल एनेस्थेटिक जैसे बी एच ड्रग हमने दी। अब ये बी एच ड्रग जो होती है ना, ये मोर लिपोफिलिक होती है। अब मोर लिपोफिलिक है तो आपकी एक्सोनल मेम्ब्रेन को इजीली क्रॉस कर लेगा, क्योंकि आपकी जो एक्सोनल मेम्ब्रेन है वो किसकी बनी है, फॉस्फोलिपिड की बनी है, और ये भी किसकी बनी है, लिपोफिलिक नेचर की होती है। तो ये जो बी एच नाम की ड्रग है ना, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बी एच नाम की ड्रग जो थी, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बी एच ड्रग, इसने इजीली क्रॉस कर लिया आपकी मेम्ब्रेन को, एक्सोनल मेम्ब्रेन को, और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से ये आ चुकी है इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में। ध्यान से सुनो, जो बी एच नाम की ड्रग आपने दी है पेशेंट को लोकल एनेस्थेटिक वाली, तो उसने क्रॉस कर लिया है एक्सोनल मेम्ब्रेन को एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से, अब वो आ चुकी है इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में। और अंदर आने के बाद ये जो बी एच ड्रग है ये डिसोसिएट होती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बी एच ड्रग डिसोसिएट होती है बी नेगेटिव और एच पॉजिटिव में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ नॉर्मल एच पॉजिटिव। अब आप देखो ये ड्रग जो है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रासेलुलर फ्लूइड में आई, क्यों आई? क्योंकि इसकी लिपोफिलिसिटी ज्यादा है, ये एक Local anesthetic agents है, और अंदर आने के बाद ये बी एच जो है टूटा है बी प्लस और एच, सॉरी बी नेगेटिव और एच पॉजिटिव में। अब ये जो बी नेगेटिव है ये लोकल एनेस्थेटिक रिसेप्टर से जुड़ेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर आके बी नेगेटिव जुड़ चुका है। तो ये जो बी नेगेटिव है ये लोकल एनेस्थेटिक रिसेप्टर से जुड़ चुका है, दिख गया आपको। अब जैसे ही बी नेगेटिव ये जो पार्ट है, जब ये लोकल एनेस्थेटिक रिसेप्टर से जुड़ेगा तो रिसेप्टर को ब्लॉक कर देगा, और ये जो आपको H A L T gate, halt gate या हॉल्ट गेट जैसे आप बोलना चाहो, ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पर इस तरह से, ये हॉल्ट गेट अब कुछ इस तरह से यहाँ पर ब्लॉक कर देगा, ठीक है। तो हुआ कुछ नहीं, एक बार मैं रिपीट कर देता हूं। हमने बी एस ड्रग दी, ये B S drug highly lipophilic है तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रासेलुलर फ्लूइड में आ गई, और अंदर आने के बाद ये बी एच जो है टूटी बी नेगेटिव एच पॉजिटिव में। अब ये B negative local anaesthetic receptor से जुड़ा, और लोकल एनेस्थेटिक रिसेप्टर से जैसे ही बी नेगेटिव जुड़ा, ये रिसेप्टर जो है ब्लॉक हो चुका है।
अब इसके जुड़ने के बाद बी नेगेटिव जैसे ही लोकल एनास्थेटिक रिसेप्टर पे जुड़ा, ये जो हॉल्ट गेट है इन्होंने इस तरह से गेट बंद कर लिया, एक चेन बनाकर गेट बंद कर लिया। तो अब सोडियम अंदर नहीं आ पा रहा क्योंकि यहाँ पर गेट लग चुका है। तो एक बात बताइए, जब सोडियम जो है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में नहीं आ पा रहा तो क्या यहाँ पर डीपोलराइजेशन होगा? नहीं होगा, क्योंकि डीपोलराइजेशन का मतलब ही क्या है कि सोडियम जो है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रा सेलुलर फ्लूइड में आए। तो अब आ नहीं पा रहा तो डीपोलराइजेशन नहीं होगा, डीपोलराइजेशन नहीं होगा तो पेन का सेंसेशन ब्रेन तक नहीं जाएगा, ब्रेन को पता ही नहीं लगेगा दर्द हो रहा है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, सिंपल जो है सोडियम चैनल को बंद कर दिया। किस तरह से बंद किया? सोडियम चैनल तो खुला है पर सोडियम चैनल सोडियम को अंदर नहीं फेंक पा रहा क्योंकि यहाँ पर हॉल्ट गेट है और हॉल्ट गेट बंद हो चुका है, क्योंकि जो बी नेगेटिव थी ड्रग वो B negative drug local anaesthetic receptor से जुड़ चुकी है। ठीक है, तो इस तरह से ये काम करता है। अब यहाँ पर हमने क्या करा, सोडियम के इन्फ्लक्स को स्टॉप कर दिया। तो जैसे ही सोडियम का इन्फ्लक्स स्टॉप हो जाता है, अब सोडियम अंदर नहीं आएगा तो डीपोलराइजेशन नहीं होगा, डीपोलराइजेशन नहीं होगा तो कोई भी सिग्नल ब्रेन तक नहीं जाएगा, और अगर सिग्नल ब्रेन तक नहीं जाएगा तो हम कहेंगे सेंसेशन स्टॉप, और सेंसेशन स्टॉप मतलब दर्द भी बंद, क्योंकि दर्द हो रहा पर ब्रेन को पता लग ही नहीं रहा क्योंकि सिग्नल नहीं जा पा रहा। तो इस तरह से लोकल एनास्थेटिक जो है वर्क करता है। अब आपको यहाँ पे दे रखा है classification ऑफ लोकल एनास्थेटिक। तो आप देख सकते हैं classification दो तरह से है, एक तो सरफेस है, आप स्किन पे लगा सकते हैं, सरफेस पे लगा सकते हैं, उसे हम बोलते हैं सरफेस एनास्थेटिक। वो दो तरह से होता है, soluble, insoluble. I repeat, surface anaesthetic are of two types, soluble and insoluble. और जो दूसरा है injectable anaesthetic, injectable anaesthetic are of three types, low potency, intermediate potency and high potency. अब आपको नाम से पता लगेगा लो पोटेंसी, लो पोटेंसी मतलब शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन, थोड़े टाइम के लिए सुन करेगा, थोड़े टाइम के लिए नर्व कंडक्शन बंद करेगा। इंटरमीडिएट थोड़े से ज्यादा टाइम के लिए, और हाई पोटेंसी लॉन्ग ड्यूरेशन मतलब ये थोड़े ज्यादा टाइम के लिए नर्व के कंडक्शन को बंद करेगा, जिसकी वजह से सिग्नलिंग नहीं हो पाएगी। तो उसके एग्जाम्पल है टेट्राकेन, और इंटरमीडिएट का लीडोकेन, और लो पोटेंसी का प्रोकेन। और सरफेस एनास्थेटिक की अगर मैं बात करूं तो सोल्यूबल, इनसोल्यूबल, सोल्यूबल में आ गया कोकेन, लिडोकेन, टेट्राकेन, ठीक है, प्रोपेरिकेन, और इनसोल्यूबल में आ गया बेंजोकेन, ब्यूटाइल अमाइनो बेंजोएट, इस तरह से। तो आपको यहाँ पे दो दो तीन तीन ड्रग का नाम याद रखना है, ये classification याद रखना है लोकल एनास्थेटिक का, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तो आपको याद रखना है classification, एक आपको याद रखना है हाउ लोकल एनास्थेटिक वर्क मतलब mechanism of action. उससे पहले आपको याद रखना है कि पहले क्या होता था और लोकल एनास्थेटिक देने के बाद क्या हुआ है, ठीक है।
अब यहाँ पर आपको बहुत अच्छी अच्छी बातें लिखी है कि लोकल एनास्थेटिक एजेंट जो होते हैं, the onset of action of local anesthetic agent is influenced by several factor including tissue pH, nerve morphology, concentration, pKa and lipid solubility of the drug. देखो, जो लोकल एनास्थेटिक एक्शन होता है या जो लोकल एनास्थेटिक ड्रग होता है उसका एक्शन किस किस फैक्टर से अफेक्ट हो सकता है। अगर टिश्यू पीएच चेंज है तो लोकल एनास्थेटिक का वर्क अफेक्ट हो सकता है। जैसे अगर मैं एग्जांपल दूं, local anaesthetic with a lower pKa have quicker onset. देखो, अगर मान लीजिए कोई लोकल एनास्थेटिक ड्रग है और उसका पीकेए वैल्यू बहुत कम है, तो लोकल एनास्थेटिक जिसका पीकेए वैल्यू बहुत कम है उसका एक्शन बहुत फास्ट आएगा। ठीक है, तो हम यहाँ हम यहाँ पे पता कर सकते हैं ना कि लोकल एनास्थेटिक का अगर पीकेए वैल्यू कम है तो उसका एक्शन फास्ट आएगा, और अगर वहीं लोकल एनास्थेटिक का पीकेए वैल्यू ज्यादा है तो एक्शन स्लो आएगा। तो ये हमने क्या देखा, हमने देखा फैक्टर अफेक्टिंग। तो वैसे ही टिश्यू पीएच है, नर्व मॉर्फोलॉजी है, कंसंट्रेशन है, पीकेए आपने देख ही लिया कि जिसका पीकेए कम, लोकल एनास्थेटिक का अगर पीकेए वैल्यू कम तो एक्शन फास्ट आएगा। और लिपिड सोल्यूबिलिटी में आपने देखा कि जो जितना ज्यादा लिपोफिलिक, जो जितना ज्यादा लिपोफिलिसिटी नेचर का होता है उतनी ही जल्दी वो सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करता है, एक्सोनल मेम्ब्रेन को क्रॉस करता है और उतनी ही जल्दी अपना फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है, मतलब सेंसेशन को बंद करा देता है। अब सरफेस एनास्थेटिक और इंजेक्टेबल के बारे में यहाँ पे लिखा है, जो मैंने आपको यहाँ पे classification में बताया था, सरफेस एंड इंजेक्टेबल। तो सरफेस तो मैंने आपको बोल दिया टॉपिकली आप स्किन पे लगा सकते हैं, ठीक है। सेंसरी नर्व एंडिंग अफेक्टेड, जिससे सेंसरी नर्व एंडिंग अफेक्ट हो जाएगी स्किन पे, वही होती है आपके। इट कैन डैमेज स्किन, इसकी वजह से आपकी स्किन भी डैमेज हो सकती है, वोन्ड्स वगैरह हो सकते हैं। इसके एग्जाम्पल है सरफेस एनास्थेटिक के बेंजोकेन, लिडोकेन। बात करें इंजेक्टेबल एनास्थेटिक की, तो इंजेक्टेबल का मेरा मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप आईवी में दे दो, ना भैया ना, आप पढ़ रहे हो लोकल एनास्थेटिक तो आईवी में तो आप दे ही नहीं सकते। तो inject under skin, not IV, intravenous मत दे देना, स्किन के अंडर लगाना है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ इंजेक्टेबल, पर आईवी नहीं है इसका मतलब, इंट्रावेनस बिल्कुल भी नहीं है। इंजेक्टेबल जो होते हैं वो माइनर सर्जरीज में यूज लेते हैं, एग्जाम्पल इसका हो गया प्रोकेन। तो ये था सरफेस एनास्थेटिक, इंजेक्टेबल एनास्थेटिक। उससे पहले हमने देखा कि onset, potency and duration of action किस तरह से अफेक्ट करता है, कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं। ये हो गया classification ऑफ लोकल एनास्थेटिक। उससे पहले देखा mechanism of action of local anaesthetic, उससे पहले जनरल कंडीशन, उससे पहले देखा कि सिग्नल कैसे ट्रांसफर होते हैं, उससे पहले हमने देखा जनरल एंड लोकल एनास्थेटिक में डिफरेंस, और उससे पहले हमने डेफिनेशन देखी एनास्थेटिक होता क्या है, लोकल एनास्थेटिक से हमारा मतलब क्या है।
ठीक है, तो आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। ये नोट्स आपको Depth of biology Application पे मिलेंगे। Depth of biology Application आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। और Depth of biology Application में आपको एक चैट सेक्शन मिलता है जहां पर आप अपनी क्वेरीज शेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ फ्री इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते हैं। साथ ही साथ जीपेट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी मैं अपलोड कर रहा हूं। और साथ ही साथ हर यूनिट से 50 एमसीक्यू मैं अपलोड करने वाला हूं और ये सब कुछ फ्री है। और हर संडे मैं वहां पर आपको लाइव भी आता हूं 11 AM और एक दिन में 3 बार एमसीक्यू अपलोड करता हूं, 9 AM, 3 PM, 9 PM। तो इससे आपकी प्रिपरेशन बहुत ही शार्प हो जाएगी। तो जरूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of biology Application। Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, प्ले स्टोर पे आप सर्च कर सकते हैं। TELEGRAM INSTAGRAM से जुड़ जाना, TELEGRAM पर रेगुलर अपडेट मिलेगी, INSTAGRAM पे डेली मीम्स मिलेंगे। फार्मेसी आसान है with DOB। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.